पिछले एपीजोड में मैंने आपको बताया था कि आप कैसे आप और मैं हम सब पूरा दिन कैमिकल का इस्तेमाल करते हैं और मैंने कहा था कि इस कैमिकल से बचने के मैं आपको पाए बताऊंगा हर चीज़ का अल्टरनेट है तो चलिए शुरुआत करते हैं फिर से सुबह उठे हैं सुबह उठने के बाद हमने टूथ पेस्ट किया टूथ पेस्ट में कैमिकल गया हमें क्या करना है तूथ पेस्ट नहीं करना है वैसे तो हमने एक एपिसोड किया था जिसमें हमने होममेड पेस्ट बताया था जिसमें संत्रे का छिलका, नीबू के छिलके से और बेकिंग सोडा वगयरा मिलाके बनाया था यह सिंपल सी चीज है कि हम नमक और सरसों का तेल उसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाकर अगर इससे हम अपने दांतों को साफ करते हैं एक तो यह मस्रूडों को भी जकड लेता है यानि कि आपके दांत जो हिल रहे हैं वो भी दूर हो जाते हैं और साथ में नेचुरल फॉर्म में ही आपके मूं की क्लीनिंग हो जाती है अब यह सब के लिए करना संभव नहीं है तो आपको क्या करना है कैमिकल फ्री कैसे होना है आपको टूथ पाउडर खरीदना है अगर आप टूथ पाउडर खरीदते हैं उसमें इस चीज का ध्यान रखना है कि वो टूथ पाउडर लेना है जिसमें जाग ना बनता हो क्योंकि अगर जाग बना यानि की फिर ये chemical प्रोसेस के थूरू ही बन सकता है तो जिस भी tooth powder बहुत सारे tooth powder available है उनका अगर आप इस्तिमाल करेंगे जिन में जाग नहीं बन रहा उसमें कोई chemical नहीं होता है तो दिन की शुरुआत तो कम से कम chemical free हो गई वैसे अगर आपके लिए संभा हो तो नीम की दतून करें आप तो बहुत अच्छा रहता है तो दातों की exercise हो जाती है मूँ की exercise हो जाती है पूरे antibacterial है नीम और बड़ी अच्छी natural सफाई हो जाती है तो अगर संभा हो तो दातून का इस्तेमाल करें वरना हमने जो toothpaste बनाया था उसकी link में description में डाल दूँगा वो आप बना सकते हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं इसके बाद आपने क्या किया चाय पी चाय यानि की refined sugar आई थी और refined sugar chemical process से बनी है और बहुत नुकसान दायाख है sulfur है और दुनिया वर के तमाम chemical process बहुत ज्यादा chemical के तरू हुई है उसकी जगए किसका इस्तेमाल करना है आपको बहुत आसान आसान सी चीजें available है coconut sugar available है आपके पास jaggery good अगर good का आप इस्तेमाल करते हैं तो बहुत अच्छा हो उसको जमा दिया जाता है ये गुड़ है उसके बाद chemical process शुरू होती है जिससे कि ये शक्कर बनती है तो गुड़ का आप इस्तेमाल कर सकते हैं चाय में ये आपके लिए harmful बिल्कुल नहीं है और मिश्री का इस्तेमाल कर सकते हैं हमारे पहले के दौर में हम लोग मिश्री क हमेसे जो बड़े बड़े टुकड़े मिलते हैं जो मिश्री वाली आप मिश्री का इस्तेमाल करें ये बिल्कुल नहीं है, इस्टीविया के पत्ते आते हैं, कि स्टीविया के पत्ते का आप सिरप बना के रख लें, इस्टीविया का पेड़ होता है, वो शक्कर से भी कई गुना ज्यादा मीठा होता है, बस उसको आप बॉयल करके, वैसे ड्राइ फॉर्म में भी मिलता है आजकल, उसको का substitute बन जाएगा वैसे coconut sugar मिलती है coconut को थोड़ा सा coconut के tree से जो sugar बनाते हैं वो भी बहुत अच्छी है खजूर की भी sugar मिलती है खजूर की शुगर तो आप घर पे बना सकते हैं खजूर को लेके थोड़ा सा dry roast कर लें उसका जो extra moisture है उसको सुखाल है जब यह थोड़ा कड़क हो जाए इसको piece case का powder बना लें यह natural sugar का काम करेगा तो यह धेर सारे alternate है शुगर के लिए इसके बाद आप नहाने गए थे नहाने के time पर जो shampoo का आपने इस्तेमाल किया था इस पर वैसे मैं episode ही करूँगा पूरा उस shampoo की जगे powder form में जो shampoo होते है उसमें जाग ज्यादा नहीं आएगा लेकिन आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है और आपको chemical free रखेगा रीठा आवला शीका का यह तीन powder मिला के सिर्फ यह simple सा तरीका है इसको घरम पानी में घोल के इससे आप head wash करें तो आपके जो शेंपू जो आपके बालों को आपके scalp को नुकसान पहुचा रहा है यह उल्टा करेगा यह फायदा पहुचाएगा वैसे हम भी एक powder बनाएंगे आने वाले कुछ एपिसोड में जिसमें काफी सारी हप्स का इस्तेमाल करके वो powder बनाएंगे जो आपके बालों के लिए बहुत अच्छा होगा अ आपने खाना खाने बैठे अब मैंने काता है रिफाइन ओयल है और प्लस खाने में जो पैस्टेसाइड है तो पैस्टेसाइड कैसे निकालने है इस पर हमने अल्रेडी एपिसोड किया हुआ है उसका भी लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वो एपिसोड देखे आप और जब भी सबजी खरीते हैं बाहर से जो भी फ्रूट सबजी जो भी लाते है उसको आपको इसी तरह से बॉश कर लेना है हाँ इसके पहले मैंने नाश्टे की बात की थी कि नाश्टे में आपने रिफाइन ओयल का इस्तेमाल किया है और जो ब्रेड वगेरा का इस्त पहला मील जो होगा वो फ्रूट होगा और फ्रूट को कैसे वाश करना है उससे पेस्टिसाइट कैसे रिमूव करना है वो लिंक देखके उसको इस्तेमाल करना है अच्छा एक केमिकल आपके शरीर में अभी भी जा रहा है वो है रिफाइन ओयल का उसके लिए क्या करना है देखिए कच्ची घानी का कोई भी तेल ले ले रिफाइंड ओयल तो आपको लेना ही नहीं है उसकी जगे घी का इस्तेमाल कर ले घी बहुत बेतर है रिफाइंड ओयल से और ये जो घी को लेके बड़ा मित फैलाए गए थे घी बहुत हाम फल है ऐसा नहीं है ये रिफाइंड ओयła है ये Susan यसे बहुत अधो आपको इस्तेमाल करें कोगोनट ओयल एक्स्ट्र वर्जन अगर अगर आपको मिल जाता हो किसा अगर अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो इस रिफाइंड ओयल से आप बच सकते हैं अब आ रहा है आप सोरते समय ओल आउट जलाते हैं बंद कर दीजे ओल आउट जलना मच्छर दानी लगा लीजे बहुत सारे तरीके हैं मच्छर बगाने के लेकिन सबसे बैस तरीका है आप मच्छर दानी लगाकर सोईए क्योंकि जो भी बाकी के तरीके हैं उन सब मे केमिकल है और बहुत सीरियसली आपकी हेल्थ को डेमेज करने वाला केमिकल है तो सिर्फ मच्छादानी लगाई है थोड़ासा धूप में जरूर गूमना है आपको 45 मिनिमम धूप पे रहें और कम से कम कपड़े पहन के धूप में रहें शरीर को धूप लगानी है आपको और पानी आप पी रहे हैं उसमें स्लाइस करके नीबू डाल दे ताकि एक तो वो पानी अलकलाइन हो जाता है और नीबू का जो वाइटमिन सी है वो continuous होता रहता है पानी में तो जिस बोटल में आपने पानी रखा है प्लास्टिक की बोटल का इस्तेमाल ना करें उसकी जगे क गेहूं के दाने के बराबर चूना डालने आप और वो पानी आप दिन भर पियें और अगर तामबे की बॉटल नहीं काँच की बॉटल है या स्टील की बॉटल है तब उसमें स्लाइस करके नीबू डालने और दिन भर ये पानी पियें इस तरह से आप अपने शरीर को अपने परिवार को केमिकल फ्री रख पाएंगे और आप देखेंगे कि बहुत जल्दी ही आपके स्वास्त में बहुत ज्यादा अंतर आने लगेगा बाकि हमारी कामना तो यही है कि आप स्वास्त रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें और अगर स्वास्त रहना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें शेयर और लाइक करना न भूलें धन्यवार